नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आप सभी को बता दें कि कल से मिठाई बाटने के लिए हो जाओ तैयार पूरे 50 किलो मिठाई बाटने पड़ेंगे क्योंकि खुशखबरी ही कुछ ऐसा लाया हूँ कि सुनते ही आप खुशी से नाचने लग जाओगे जी हाँ दोस्तों, कल से आप सभी के जीवनकाल में जो बड़े चमतकार होने वाले हैं यह कल युक का सबसे बड़ा चमतकार होगा आपने कभी सपने में नहीं सोचा होगा कि आपका भी जीवनकाल में ऐसा भी घटना होगा परन्तु दोस्तों, आप ये बात जानते हैं कि भगवान के घर देर है, मगर अंधेर नहीं अब आप सभी के सारे अच्छे कर्मों का फल मिलने का समय आ गया जी हाँ दोस्तों, अब समय रहते हो, जाइए तयार अब इश्वर का आशीरवाद आपके उपर बरसाने वाला है कल से आप सभी की जिंदगी में जो होने वाला है किसी ने सोचा नहीं होगा बस हम आप सभी को इतना कहना चाहेंगे कि आज के इस वीडियो को आप अकेले में देखना जो भी इस वीडियो को आज नहीं देखेगा, कल से वह पक्का पच्छता आएगी क्योंकि ऐसा मौका बार-बार नहीं आता बड़े ही किस्मत वाले हो आप, जो इतने बड़े मौके आप सभी के हाथ आने वाले जी हाँ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दी जरूर लिखिएगा माता रानी के आशिरवाद से आपके सारे दुख दर्द, कष्ट संकट समस्याएं सब कुछ समाप्त हो जाएंगे चलिए बात करते हैं जी हाँ दोस्तों कुल मिलाकर हम आपसे यह कहना चाहेंगे कि जो सच हम आपको बताने जा रहे हैं वह आपकी उम्मीद से भी कहीं ज्यादा अद्भुत और आश्चर्य जनक होने जा रहा है और जो बातें हम आपको बताने वाले हैं बातें आपकी राशिके ग्रह नक्षत्रों का आश्चर्य जनक और अद्भुत सच्चाई से सामना करने के लिए तैयार हो जाईए बस अर्थ केवल इतनी सी है कि आपको वीडियो पूरा देखना होगा और अकेले में एकांत में बैठ कर देखना होगा पूरे ध्यान के साथ देखना होगा दिखा दोस्तों तभी आपको हमारे द्वारा बताई गई सारी बातें अच्छी तरह से समझ में आएगी तो चलिए आज किस वीडियो प्रारंभ करते हैं लेकिन इससे पहले आप से एक निवेदन है कि कॉमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ है जैमा भदर काली लिखना ना भूले माता का सीधा प्रेम और आशीरवाद आपको प्राप्त होगा आपका जीवन सुन्दर और सरल बन जाएगा दोस्त हम आपको बता दें कि यह जो समय अभी आपके जीवन काल में चल रहा है ग्रहों की कुछ ऐसी चाल है या यूँ कहें कि आपके जीवन का कुछ ऐसा उतार चड़ाव भरा समय है कि आपके मन में थोड़ी बेचैनी सी बनी रहती है किसी बात को लेकर आपके मन में कुछ न कुछ खयाल चलते रहते हैं कह सकते हैं कि आपके मन में कुछ न कुछ चिंता है, घर करके बैठी हुई हैं, हालां कि अभी आपके जीवन में कुछ बुरा हो नहीं रहा है और नहीं किसी बड़े और पूरे समय कि आपको भविश्य में उम्मीद है। जो लोग आपकी बातें समझ नहीं पाते हैं। उल्टे सीधे आपकी बातों के मतलब निकाल कर फिर आपसे तमाम तरह की फुल जरूर बातें करते हैं जिससे आपका मन। और खराब हो जाता है तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आने वाले तीन दिनों में आपके जीवन काल में एक ऐसी ग्रह दशा बनने जा रही है। आपकी चिंताओं को पूर्ण रूप से समाप्त कर देगी और आपको एक विशेश लाब दिलवाने वाली है। बस इसके लिए आपको करना यह है कि उस ग्रह दशा को अच्छी तरह से समझना है जो हम आपको बताने जा रहे हैं फिर कुछ आपको उपाय भी करने होंगे। जिन दोस्तों के जीवन में कुछ ना कुछ तो बात है ही आपके। जिस वजह से आपकी जीवन में जो असंतुलन बना हुआ है आपकी मानसिक अस्थिरता बनी हुई है। आपके जीवन में जो रुपए पैसे को लेकर तनाव की इस्थिती बनी हुई है उसका कुछ न कुछ तो कारण है कोई न कोई तो बाधाएं है उन बाधाओं को गाना बहुत आवश्यक है अन्यथा किसी भी देवी देवता की कृपा या फिर किसी भी प्रकार की ग्रह दशा आपके जीवन में कोई भी परिवर्तन नहीं लेकर आपा आप अपने जीवन को पूर्ण रूप से बदलने की क्षमता रखते हैं बस करना आपको इतना है कि चीजों को बस अच्छी तरह से समझ लेना है और उनका सही संतुलन बनाने की कोशिश करना है दोस्तों उपाए असल में क्या है जब हम भोपाल करते हैं तो असल में हम अप करते हैं उससे प्राप्त होने वाले परिणाम बाकी सारा काम कर देते हैं बस हमें करना इतना है कि अपने आसपास की और जाओ का संतुलन सही बनाना है किसी न किसी वजह से यह संतुलन बिगड़ चुका है नकारात्मक उर्जा प्रवेश कर चुकी है उस नकारात्मक पूर्ण फल प्राप्त होना शुरू हो जाएगा ये दोस्तों बस एक बात आपको याद रखनी है कि जीवन में कोई भी बदलाव रातो रात नहीं आते हैं थोड़ा सा आपको गंभीरता से और धैर्य के साथ काम लेना होगा और कुछ उपाए जो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे उन्हें अपने जीवन में शामिल करना होगा अब हम आपके लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं और रोज आपके जीवन को बहतर बनाने के लिए एक से बढ़कर एक जानकारी से भरपूर वीडियो लेकर आते रहते हैं बस आप से इतना चाहते हैं कि आप हमारे व 24 घंटों में आपके जीवन में एक ऐसी ग्रह दशा बनने जा रही है जो कि बहुत चमतकारी परिणाम आपके जीवन में ला सकती है बस जरूरत है तो बाधाओं को मिटाने की हम आपको बता दें कि आने वाले तीन दिन आपके जीवन में बहुत अच्छे दिन होने जा रह हैं आज से ही महसूस होने शुरू हो جाएंगे या दोस्त, और सबसे पहला अंतर आपको यह दिखाई देगा कि आपकी मांसिक्ता सकारात्मक हो जाएगी और आपके आत्म विश्वास में बढ़ोत्री हो जाएगी. और सबसे खास बात दोस्तों कि आज आज आपकी रुकी हुई पेमेंट यानि की रुपए पैसे को लेकर जो आपकी कहीं अर्चना रही थी वह समाप्त हो जाएगी और पैसा आपके हाथों में आएगा अब आपका स्वभाव तो बहुत ही निश्चल है आप किसी के बारे में मन में कुछ गलत भावना नहीं रखते हैं लेकिन कोई आपका अपना है जो आपकी इस भावना का लाब लेने की कोशिश करेगा आपके भोले भाले स्वभाव का लाब उठाने की कोशिश करेगा तो थ चाहे रुपए पैसे से, वहाँ चाहे किसी अपने संसाधन से हो, किसी प्रकार से उसकी मदद करने की कोशिश करेंगे. बाद में आपको पच्ताना पड़ेगा. हम आपको बता दें कि सोच समझ कर ही किसी की मदद करें और ना ही करें तो ज्यादा बेहतर है क्योंकि यह जो ग्रहस्थिती है यह तब ही बिगड़ेगी. जब आप अपने जीवन में कोई गलत कदम उठाएंगे. एक और बात हम आपको बता दें कि आपकी किसी कीमती चीज के गुम होने के आसार बन रहे हैं कि तू का गोचर आपका नुकसान कराएगा. कोई कीमती चीज आपकी गुम हो सकती है जैसे कि आपका फर्ज है, आपका मुबाइल है या आपकी किसी प्रकार की ज्वेलरी वगेर है तो थोड़ा सा सावधान रहें. अपनी चीजों को संभाल कर रखें, दोस्तों आपके व्यापार से संबंधित बात कर लें. तो आपके व्यापार में जो छोटी छोटी बात है उत्पन्न हो रही हैं, उन बाधाओं को आप बड़ी आसानी से पार कर लेंगे, यानि कि समस्याओं के हल बड़ी आसानी से आप निकाल लेंगे, लेकिन कार्य की अधिकता की, जैसी आपको ठकान अवश्य रहेगी और हल नियम रखने की आवश्यक्ता रहेगी, यदि आपने जरूरत से ज्यादा किसी से कुछ कह सुन दिया, तो विवादित स्थिती उत्पन्न होनी ही है, और सबसे महत्वपूर्ण बात के आपको अपनी चिर्चिरी स्वभाव पर नियंत्रन रखने की आवश्यक्ता है, अतलब ये है कि सخت रवईया को अपना कर आप अपना नुकसान करेंगे, थोड़ा सा आपको समझोता भी करना पड़ेगा, अब आपको बताते हैं उस महत्वपूर्ण योग के बारे में, जो अगले 24 से 48 घंटों में आपके जीवन में बनेगा, आपकी राश्य में बनेगा और इसका आपको बहुत अधिक लाब प्राप्त होगा विशेश तोर से, आपकी मानसिक शान्ति को लेकर और दूसरा आपकी रुपए पैसे की समस्याओं को लेकर दोनों ही तरफ से आपको बहुत अधिक राहत प्राप्त होगी दोस्तों यकीन मानिये हमारा प्रयास बस इतना सा रहता है कि हम आपके जीवन से जुड़ी छोटी से छोटी समस्या का निदान जोतिश के अनुसार पूरे विधि विधान के साथ संभव करवा सके ना केवल आपके जीवन में कोई समस्या समाप्त हो जाए बलकि वह उन्हें दोबारा कभी लौट कर भी ना आए तो ध्यान से सुनिए जो योग आपके जीवन में बनने वाला है उसे हम कहते हैं गज लक्ष्मी योग यह बहुत ही विशेश योग होता है हम पिछले वीडियो में भी इसके बारे में आपसे चर्चा कर चुके हैं लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया होगा तो हम फिर से आपको बताने जा रहे हैं यही योग बहुत अधिक शक्तिशाली होता है और जातक को धन लाब बहुत अधिक करवाता है मानसिक शान्ती बहुत अधिक देता है बस आपको कुछ सावधानियां रखने की आवशक्ता है जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि आप मेहनत कर रहे हैं लेकिन फल आपको प्राप्त नहीं हो रही है, मन्चाही सफलताएं प्राप्त नहीं हो रही है, रुपए वैसे आपकी जेब में रुक नहीं पा रहे हैं, जैसे आते हैं वैसे ही चले जाते हैं, तमाम तरह की और भी समस्याएं, खीचतान और मानसिक पीड़ा आपके जीवन में जो चल उन सब का कारण कहीं न कहीं किसी न किसी प्रकार की बाधा है जी हाँ दोस्तों इसके उलट आपकी मानसिक्ता बहुत अच्छी है आप किसी को जान बूच कर पीड़ा नहीं पहुचाना चाहती है और अनजाने में भी यदि आपकी हाथों कोई गलती हो जाती है तो आप मन ही मन उसका पश्चाता भी करते है फिर भी आपके जीवन में कश्ट परिशानिया है तो ऐसा क्यों है? सोचने की बात है दोस्तों ऐसा इसलिए है क्योंकि कहीं न कहीं किसी न किसी प्रकार की बाधा है जो आपके जीवन में सरलता को आने नहीं दे रही थी तभी एक कृपा को आपके जीवन में आने नहीं दे रही है ये दोस्त तो अब जब तक आप इस बाधा को नहीं काटेंगे तब तक ना तो ग्रहों की चाल का आपके जीवन पर कोई प्रभाव पड़ेगा और ना ही दैवी ये कृपा भी आपका कुछ भला कर पाएगी या दोस्तों बात कर वी लेकिन सत्य है चाहे आप माने या ना माने हमने कई ऐसे जातकों को देखा है दोस्तों जो हमसे यह शिकायत करते हैं कि गुरुजी हमने जीवन भर इश्वर की आराधना की है मानव फ्री है तमाम तरह के कार्य किये है यानि तमाम तरह के व्रत और उपवास, पूजा पाठ, कर्म कांड आदी किये है फिर भी जीवन में सरलता नहीं है बड़ी विशमता है, बहुत कठिन जीवन है मुश्किल बहुत बड़ी हुई है क्या किया जाए, समझ में नहीं आता है तो दोस्त, हम उनको भी यही समझाते है कि आपको अपने जीवन के मूल में जाना होगा समस्या के मूल को मिटाना होगा तभी आप अपने जीवन में सरलता लेकर आप आएंगे जो भी जातक हैं जिनके जीवन में इस प्रकार की समस्याएं हैं विशेश तोर से पैसे रुपए को लेकर समस्या दूसरा मेहनत का सही फल ना मिल पाने की समस्या दो समस्याएं मुख्य है इसी से सारी समस्याएं की शुरुआत होती है एक समस्या अपने पीछे कई समस्याओं को लेकर आती है तो मूल समस्या आए तो यही है आपके जीवन में रुपए पैसे बढ़ जाएं जरूरत के मताबिक आपको रुपए पैसे मिलने लगे आपकी जरूरत है आपके परिवार जनों की जरूरत पूरी होने लगे आपको काम्याबी मिलने लगे तो आपकी बहुत सारी समस्याएं अपने आप ही समाप्त हो जाएंगे तो अब आप समझिये कि यह समस्या क्यों है? इन समस्याओं का मूल क्या है? दोस्तों, मूल केवल दो ही जगह पर होता है कि आपके घर के रक्षक, आपके स्वयम के रक्षक आपने शक्तिहीन कर दिये हैं. पहले आपको सही फल प्रदान करने का जिम्मा किसके पास है? वह है. शनी देव के पास ये चीज आप समझ ले फिर बात करते हैं आपके घर के रक्षक, आपके घर के रक्षक कौन है, आपके मित्र है, पूर्व से दूसरा आपकी कुल देवी देवता है, तभी तो उन्हें कुल देवी देवता कहा जा रहा है, क्योंकि वह आपके कुल के पालनहार है, तारनहार है, आपके साथ अन्याय तभी होगा, जब क शास्त्रों का यह विधान है, अब आप बेशक चाहे माने या ना माने नकार दें, सच्चाई को कोई दिक्कत नहीं है, जीवन भर कश्ट सहने होंगे, जीवन भर किराय से होंगे और अंत में आप हो घूम फिर कर, वहीं जाना है कि कोई आपको बताएगा, कुछ उपाय करने के लिए जिससे मित्र आपके खुश होंगे, वह जवान होंगे और जीवन से समस्याएं कटने लगेंगे, या दोस्तों, हम आपकी छोटी सी घटना बताते हैं, आप ध्यान से सुनना कि एक हमारे जानने वाले हैं, कई लोग हमारे परिचित में ऐसे हैं, जो बहुत अधिक प्रयास करते रहते हैं, मेहनत करते रहते हैं, सफलताएं किसी को मिलती, किसी को नहीं मिलती हैं, तो आप छोटी सी घटना समझिए कि उनका व्यापार जो था, उन्हें थोड़ा थोड़ा लाब प्राप्त हो रहा था, टेंशन में रहते थे कि क्यों मेहनत के बाद भी सही परिणाम प्राप्त नहीं हो रहे हैं तो उड़ जाए कैसे बदलती है और चमतकार कैसे होते हैं इस बात का प्रमाण है आप ध्यान से सुनना दोस्तों घटना बिल्कुल वास्तविक है सच है तो उन्हें किसी ने यह बता दिया कि आप एक अभी छोटा मोटा अपने घर में ह कमल गट्टे लेते हैं 108 संख्या को पूरा करने के लिए क्योंकि एक हाथ से तो आहुती देंगे तो दूसरे हाथ से कमल गट्टे से गिंती पूरी करेंगे तो कमल गट्टे 108 उन्होंने ले लिए यह बात ध्यान से सुनना चमतकार होता है रात तो रात कोई माने या ना मान तो भी कमलगट्टे लेकर आते हैं दुकान से और उन्होंने कमलगट्टों को शुद्धता के साथ अपने पूजा घर में स्थापित कर दिया इसके बाद दूसरे ही दिन से उनकी बिक्री बहुत अधिक बढ़ गई उन्होंने इस बात पर ध्यान नहीं दिया लगातार उन्ह दिमाग में विचार आया कि आखिर ऐसा क्या हो गया काम तो वही सब कर रही हैं लेकिन पिपरी इतनी अच्छी कैसे हो गई इतना अधिक कैसे होने लगा तो विचार करते करते उनके दिमाग में यह आया कि शायद कमलगट्टे क्योंकि यही एक अलग कार्य था जो उन्हों उन्हें कोई हवन किया और ना ही कोई उपाय किया कुछ भी नहीं किया केवल कमल गट्टे लाकर इस विचार से की हवन करेंगे तो इनसे गिंती पूरी करेंगे बस इस विचार से उन्हें लाकर रख लिये और हवन किया भी नहीं और उनकी व्यापार में विक्री काफी अधि होने लगा है कहने का मतलब यह है कि माता लक्ष्मी स्वयम उनके घर में प्रवेश कर गई अब इतने छोटे से उपाय से उन्हें इतना लाब हो गया दोस्तों अब कोई आकर यहां हमसे कहे कि उपाय काम नहीं करते हैं तो हमें तो इन बातों पर विश्वास बिल्कुल भी न नहीं थे बस उन्होंने कुछ उपाय करें तो बस दोस्तों को पाय की स्थिती को आप जानिये मेहनत करिए आपको सही फल प्राप्त होंगे तो अब तीन जगह आपको विशेश कार्य करनी हैं दोस्तों आप ध्यान से समझना पहला शनी देव हर इंसान जो इस धर्ती पर है हर इंसान के नसीब का भागय का सही लेखा जोखा शनी देव के पास है अब कोई चाहे कुछ भी कहे आप जो मेहनत कर रहे हैं उसका फल कैसा और कितना प्राप्त होगा किसी की राशी में अधिक और किसी की राशी में कम लेकिन शनी देव का प्रभाव तो होता ही है आप ज शनिवार के दिन पीपल के व्रिक्ष के नीचे सरसों के तेल का एक दीपक जलाना है बस इतना सा कर लीजिए शनिवार के शनिवार इस उपाय को करिए दूसरा कि आपके मित्र पूर्वज तूने उर्जावान बनाना बहुत अधिक आवश्यक है अब आपने श्राध्ध पक् से हमारे पुत्र पूर्वज उर्जावान रहेंगे जी नहीं दोस्तों हमें रोज नित्य अपने पुत्र पूर्वजों को उर्जावान बनाने के लिए मेहनत करनी होगी कार्य करने होंगे तो मेहनत कुछ खास नहीं है बस सूर्य को अर्ग देना है सूर्य को अर्ग देना बिल्कुल भी ना भूले सूर्योदय से पहले जागे और सूर्य को अर्ग्य दे और सूर्य को जो अब आप दे रहे हैं उस जल में आप काले तिल अवश्य मिला ले इससे आपके पित्र उर्जावान होते हैं और शाम के समय घर की दक्षन दिशा में एक गाय के घी का दीपक यह दीपक आपके पित्र पूर्वजों को उर्जावान बनाएगा शक्तिशाली बनाएगा आपके घर की हर एक नकारात्मक उर्जा बाहर निकल जाएगी तीसरा काम जो आपको करना है वह है कि आप अपने घर की दहलीज पर मुख्य दर्वाजे जो है उसकी दहलीज पर बीचो बीच एक दीपक जलाए रोज जलाए दीप जलाए यह दोस्तों बहुत मेहनत का कारे नहीं है शुद्धता देखेंगे आप कितनी आएगी आपके उपर में सकारात्मक ता कितनी आएगी यह जो स्थान है यानि आपके घर का मुख्य दर्वाजे की जो दहलीज है यह स्थान आपकी कुल देवी या देवता का होता है यह दोस्त तो समझो आपकी मुख्य दर्वाजे पर ही कुल देवी देवता बैठे हुए है लेकिन क्या कभी आपने उनका आदर किया सम्मान किया अब आपको नहीं पता कि कौन है आपके कुल देवी या देवता तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है दोस्तों बस आपको एक दीपक वहां जला देना है दीपक की बाती का मुख बाहर की और रखना है दीपक आग जलाई है और आप देखिए कि आपके घर में कैसे कैसे चमतकार होने शुरू हो जाते हैं कहां कहां से आपको फाइदा होगा कैसे कैसे आपके घर में धन लक्षमी का वास हो जाएगा अब माता लक्ष्मी के लिए हम तो यही कहेंगे कि विशेश विधी विधान हम अपने पिछले कई वीडियो में बता चुके हैं इस धन का कट धन की पोटली अपनी जेब में रखने के लिए अपने जो धन का स्थान है आपके घर में तिजोरी वगेरा है अलमारी बगेर उसके लिए तयार करिए और चमतकार देखिए दोस्तों यदि आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो आप हमारे कहने से साथ कमल गट्टे लाकर अपने घर के पूजा घर में रख लीजिए एक लाल कपड़े में लपेट कर उन्हें अपने घर के पूजा घर में बस रख दीजिए और आप देखे चमतकार कैसे कैसी होती आपके जीवन में यह तो हो गया बाधाएं समाप्त करने का कर्म की अब इनसे आपके जीवन में जो बाधाएं हैं वह धीरे धीरे हटने लगेंगे समाप्थ होने लगेंगे हो सकता है कि आपके कर्मों की शक्ती प्रबल है आपका सौभाग्य जाग्रित है तू प्रभाव रातो रात भी हो जाए या फिर कुछ समय लगे लेकिन आपको बाधाओं से मुक्ती निश्चित तोर पर प्राप्थ हो जाएगी गजलक्ष्मी योग के लिए आप क्या करेंगे तो आप बाजार से हाथियों का एक जोड़ा खरीद कर लाई है छोटी छोटी मूर्तियां लेकर आना है याद रखना है मूर्ति मिट्टी की होनी चाहिए या धातु की होनी चाहिए अन्य प्रकार के मटेरियल की मूर्ति नहीं होनी चाहिए जैसे प्लास्टिक वगेरा है कि नहीं मूर्ति खोकले नहीं होनी चाहिए यदि मूर्तियां को कोकली मिल जाती है तो आप उसमें मिट्टी भी भर सकते है अब आपको अपने घर की उत्तर दिशा में इन मूर्तियों को स्थापित करना है याद रखना है कि मूर्तियों को आमने सामने रखना है यानि इनका मुख्य एक दूसरे की तरफ होना चाहिए बस आपको इतना सा करना है और आपके यहां जो तुलसी है उस तुलसी के पास शाम के समय दोस्तों ध्यान से सुनना है शाम के समय एक गाय के घी का दीपक जला देना है बस इतना सा काम करना है आपको देखेंगे आप कितने बड़े बड़े लाब आपको प्राप्त होते हैं, जीवन बदलने लगेगा अब एक बात जो हम आपको बता दें ये है दोस्तों की आपको जीवन में जो भी सफलता है प्राप्त होगी वह बहुत मेहनत करने के बाद ही प्राप्त होंगी इस संघर्ष करने के बाद ही प्राप्त होंगे लोग जिन्हें आसानी से सब कुछ मिल जाता होगा लेकिन आपको सब कुछ कठिनाई से ही प्राप्त होगा लेकिन जब एक बार आपको सफलता हाथ में आ जाएगी तो फिर आप जीवन भर उस काम्याबी का आनंद लेंगे ऐसे में आपको ईश्वर का ध्यान करना है भक्ति भाव में रहना है सत्य का साथ देना है और कभी भी किसी भी हालत में किसी का हक मारने की कोशिश नहीं करना है बस इन सब बातों का ध्यान रखिए गरीबों को भोजन कराईए और दर्वाजे से किसी को भी खाली हाथ जाने मत दीजिए बस इन बातों का ध्यान रखिए और आपके जीवन में सब कुछ आसान हो जाएगा आपकी हर मनुकामना पूर्ण होने लगेगी काम्याबी आपके कदम चूमेगी तो आपके जीवन में सब कुछ अच्छा हो आपको उन्नती और तरक्की प्राप्त हो बस मेहनत आपको करनी होगी यह बात आपको ध्यान रखनी होगी आस्था विश्वास आपको बनाये रखना होगा जीवन में आपके सब कुछ अच्छा हो इसी कामना के साथ आज के इस वीडियो को विराम देते हैं कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जैमा काली जैमा लक्ष्मी लिखना ना भूले माता का सीधा, प्रेम और आशिरवाद आपको प्राप्त होगा मिलते हैं अगले जानवर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैमाता की